हेलो दोस्तों, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे कच्चे केले की सब्जी, जो कि खाने में बहुत टेस्टी होता है और फ़ायदेमंद भी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्जी बनाने के लिए छः से सात कच्चे केले को धुल लिए हैं। चाकू की मदद से केले के छिलके को निकाल कर इनको छोटे-छोटे टुकड़े में काट लेंगे। सारे केले छीलकर काट लिए हैं। अब इसे फ्राई करेंगे। पैन गरम हो गया है। दो चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल गरम होते ही सारे टुकड़े डालकर अच्छे से चलाते हुए फ्राई करेंगे। अब इसका कलर चेंज होने लगा है। इसमें डालेंगे हाफ चम्मच रेड चिली पाउडर। इसे मिलाकर थोड़ी देर और फ्राई कर लेंगे। अब यह फ्राई हो गया है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब लेंगे दो चम्मच तेल। इसमें ऐड करेंगे हाफ चम्मच जीरा, मेथी और राई। इसको चटकने देते हैं। गैस धीमी कर देंगे ताकि मसाले जलने ना पाए। हाफ पिंच हींग लेंगे। एक बड़ा प्याज बारीक कटी हुई। इसे हम चलाते हुए भूनेंगे। अब लेंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक चम्मच अदरक लहसुन दरदरा कुटी हुई और तीन सूखी लाल मिर्च। इसको मिलाकर हल्का गोल्डन कलर आने तक लगातार भून लेंगे। इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर। इसको भी हल्का सा भून लेंगे। यहाँ पर मैंने दो टमाटर की प्यूरी बनाकर ली है। आप चाहें तो बारीक काट कर भी ले सकते हैं। और हाफ चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार डालकर चलाते हुए इसे ढक कर पकने देंगे। मसाला तेल छोड़ दिया है। इसको चलाते हुए इसमें ऐड करेंगे हाफ चम्मच गरम मसाला और दो चम्मच दही। दही डालकर अच्छे से लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि यह फटने ना पाए। मसाला पूरी तरह से पक गया है। अब हम भुने हुए केले के पीसेस को डालकर मिला लेंगे और एक कप डालेंगे पानी। पानी डालकर मिलाकर लीड लगा देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे।
पाँच मिनट हो गया है, सब्जी बनकर तैयार है। गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं। लास्ट में ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पत्ता बारीक कटी हुई और इसको मिला लेंगे। अब हम इसे सर्व करेंगे। देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आप इसे रोटी, पराठे, पूड़ी या किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। kacche kele ki sabji बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप भी बनाइए, खाइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, कमेंट में ज़रूर बताएँ आगे क्या बनाना है।